Welcome back. Zee 24 Kalak સાથેની વાતમાં ગુજરાત કોંગ્રેસના પ્રભારીનો દાવો સામે આવ્યો છે. Zee 24 Kalak સાથે ગુજરાત કોંગ્રેસના પ્રભારી રઘુ શર્માની ખાસ વાતચીત. કોંગ્રેસ મજબૂત પાર્ટી અને બે હજાર બાવીસમાં અમારી જીત થશે તેવું જણાવ્યું છે.
ગુજરાત કોંગ્રેસના નવા પ્રભારી તરીકે રાજસ્થાનના આરોગ્યમંત્રી ડોક્ટર રઘુ શર્માની પસંદગી કરવામાં આવી, જેમના માથે જવાબદારી છે વર્ષ બે હજાર બાવીસમાં ગુજરાત કોંગ્રેસને સત્તા સુધી પહોંચાડવાની. છેલ્લા પચીસ વર્ષથી ગુજરાત કોંગ્રેસ સત્તાથી વિહોણી છે, કઈ રીતે સત્તા સુધી પહોંચાડશે તે અંગે વાત કરવા માટે આપણી સાથે જોડાયા છે ડોક્ટર રઘુ શર્મા, તેમની સાથે વાત કરીશું. શર્માજી, સ્વાગત है Zee 24 Kalak में आपका। आपको ગુજરાત કોંગ્રેસ के इंचार्ज की प्रभारी की जिम्मेवारी दी गई है, किस प्रकार से ગુજરાત કોંગ્રેસ को आगे लेके जाना चाहते हैं आप?
देखिए, पार्टी तो अभी मजबूत है यहाँ पे, क्योंकि पच्चीस छब्बीस साल से बीजेपी की सरकार है यहाँ। इतने लंबे समय तक सत्ता में नहीं रहने के बावजूद आज भी हमारा कार्यकर्ता गांव-गांव में, ज़िले में और पूरी मजबूती के साथ, विचारधारा के साथ खड़ा हुआ है। वो नौजवान पीढ़ी आगे बढ़ के लड़ाई लड़े। एक बड़ी लड़ाई गुजरात में लड़नी पड़ेगी। हम लोग मुद्दे की बात करते हैं, विचारधारा के आधार पर जाते हैं। हम लोगों के सामने अपनी इलेक्शन मैनिफेस्टो के माध्यम से भावनाएं रखते हैं कि अगर कांग्रेस को आशीर्वाद मिलता है तो हम इन मुद्दों पे काम करना चाहेंगे।
शर्मा जी, आपने एक बात कही कि कांग्रेस का कार्यकर्ता एकजुट है, वो गांव से लेकर प्रदेश से लेकर जिले तक, लेकिन जब चुनाव आता है तो पूरी कांग्रेस पार्टी बिखरती हुई नजर आती है।
नहीं, अगर ऐसा होता तो दो हज़ार सत्रह में हमारी परफॉर्मेंस नहीं सुधरती। बहुत छोटे मार्जिन के साथ बीजेपी की सरकार बनी थी, ये सच्चाई है। और पार्टी का कार्यकर्ता एकजुट था, बहुत अच्छी मेहनत हुई और इस बार आप देखना हम इसको जीत में तब्दील करेंगे दो हज़ार बाईस में।
आपके सामने एक बड़ी चुनौती रहेगी, जैसे तो भारतीय जनता पार्टी एक बड़ी चुनौती है, उसके बाद भी आम आदमी पार्टी ने गुजरात में अच्छा खासा प्रदर्शन स्थानीय निकाय चुनाव में किया है और ए I am M की जो एक मुस्लिम पार्टी के तौर पे उभर के आई है, और वो मुस्लिम पार्टी की बात करें तो मुस्लिम वोट जो कमिटेड कांग्रेस के वोटर है, कैसे बचा के रखेंगे?
ये दोनों पार्टियां सत्रह से इक्कीस के बीच में कहाँ थी? ये चुनाव का साल है तो आम आदमी पार्टी आ गई, ओवैसी की पार्टी आ गई। मेरा ये मानना है कि किसी न किसी रूप में ये भारतीय जनता पार्टी को मदद करने के उद्देश्य से आते हैं और भी राज्यों में जाते हैं ये चुनाव से पहले, सिर्फ वोट कटिंग मशीन के रूप में कि हम कितना वोट काटेंगे ताकि फिर से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन जाए, उस काम में लगे रहते हैं।
सर, ये भी देखा गया है कि जैसे कांग्रेस जीतती है तो अच्छी अच्छी बात है, लेकिन जब हारती है तो ईवीएम और दूसरी जो पार्टियां होती है उसको भाजपा की बी टीम बना के अपना संतोष मान लेती है।
देखिए, ये तो सच्चाई है कि जब से ईवीएम आया है भारतीय जनता पार्टी की जीत का जो ग्राफ है वो लगातार बढ़ा है। अमेरिका जैसे देश में आज मैन्युअली वोटिंग होती है तो सबसे अच्छा तरीका तो वही है।